नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का railway group D 2021 exam date को लेकर के बात करेंगे। Expected exam date क्या हो सकता है, साथ में expected cut off category wise सभी कैटेगरी के लिए यहाँ पे, और साथ में zone wise मैं आपको दिखाने वाला हूँ। लास्ट ईयर की जो कट ऑफ गई थी मैं आपको उससे भी कंपेयर करके दिखाऊंगा। एटलीस्ट यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि कम से कम कितने मार्क्स मैं ले करके आऊँ सो that मेरा सिलेक्शन ग्रुप डी एग्जाम में हो जाए, Railway Group D एग्जाम में। उसके बाद देखो आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, मेडिकल एग्जामिनेशन है, वो आपका नेक्स्ट स्टेज है। मेडिकल एग्जामिनेशन में भी आप सभी को पता है कि वहाँ पे भी अभी जो एग्जामिनेशन होते हैं मेडिकल वाले, उसमें भी तीन चार दिन लग जाते हैं, कभी कभी एक हफ्ते का समय लग जाता है, कभी डॉक्टर नहीं है तो कभी ये चेकअप हुआ, कभी वो चेकअप हुआ, ठीक है। तो आगे की स्टेज है, अगर आप सब कुछ फिट फाट सब ठीक है अगर आपका और डॉक्यूमेंट सभी आपके सर्टिफिकेट सही है तो वहाँ पे कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होती है। ओके, तो सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम क्लियर होना चाहिए। तो सबसे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर दीजिएगा अगर आपकी इच्छा करे तो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा सभी लोग। इसके अलावा फेसबुक ग्रुप और टेलीग्राम चैनल है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं उसको। ओके, सबसे पहले यहाँ पर हम Expected Exam Date को लेकर के बात करेंगे। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी रेलवे के चेयरमैन की तरफ से seventh phase NTPC exam date को लेकर के वहाँ पे कुछ डिस्कशन हुआ था, उनके तरफ से बताया भी गया था। उसके बाद फिर न्यूज़ के माध्यम से भी आप सभी को जानकारी मिल गई थी कि जुलाई में कभी भी एग्जाम डेट को लेकर के चीज़ें हो सकती है क्लियर, लेकिन चूंकि अभी तक कोई भी नोटिस नहीं आया फाइनल एग्जाम डेट को लेकर के, तो ऐसे में ये भी पॉसिबल है कि हो सकता है कि मिड जुलाई के बाद एग्जाम डेट हो। अभी भी देखो आप, आ, आपका जून अभी लगभग आधा बचा हुआ है, फोर्टीन डेज बचे हुए हैं, तो ऐसे में कभी भी नोटिस आ सकता है। हो सकता है कि एक हफ्ते के बाद नोटिस आ जाए, दो दिन के बाद नोटिस आ जाए। ओके, लेकिन जो ग्रुप डी रेलवे की ग्रुप डी एग्जाम है उसको लेकर के देखो, मैं एक बार इस चीज़ से डिनाई नहीं कर रहा हूँ कि आपका एग्ज़ाम सितंबर में आ जाए, अगस्त में तो वैसे भी चांसेस बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि देखो अदर एग्जाम से भी हैं, जितने भी ऑल इंडिया लेवल्स के एग्जाम हैं सब ओवरलैप करेंगे, तो ओवरलैप तो होंगे नहीं, एग्जाम आपके आगे पीछे करके करवाए जाएंगे। उसमें भी आप सभी को पता है कि प्रेफरेंस सभी लोग देंगे, चाहे D R D O, M T S हो, S S C, C H S L का एग्जाम हो। एग्जाम हो रहा था स्टार्ट, फिर बंद हो गया, पोस्टपोन्ड हो गया था, ठीक है। वो भी एग्जाम बहुत जल्द करवाना चाहेंगे, जैसे ही एग्जाम करवाने लायक सिचुएशन हो जाएगी सभी स्टेट्स में। इसके बाद देखो फिर S S C, M T S हो गया, फिर आपका Railway Group D हो गया। तो जहाँ तक देखो मुझे लग रहा है कि आपका थोड़ा सा डिले होगा इसमें, सितंबर के बाद अक्टूबर तक, नवंबर तक या फिर दिसंबर चला जाए। ओके, या हो सकता है दिसंबर जनवरी 2022 तो चला जाए, कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। लेकिन आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपने हर डे को एग्जाम डे मानते हुए या नेक्स्ट डे को एग्जाम डे समझते हुए आप प्रिपरेशन अपनी करते रहिए अच्छे से। जितना आप अच्छा प्रिपरेशन कर लेंगे उतना आपके लिए बेनिफिशियल होगा, क्योंकि कट ऑफ हर बार, जो पिछली बार लास्ट ईयर का 2018 का हुआ था ग्रुप डी का एग्जाम, तो उसके आप कंपेयर करेंगे तो फिर अभी इस बार हो सकता है कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा रहे। उसके पहले 2018 के पहले कट ऑफ थोड़ा और कम था। किसी किसी जोन में कट ऑफ कम पहले रहते थे, अब नहीं कम होते हैं। अब हर जोन में कट ऑफ आपका हाई ही रहने वाला है। मैं आपको यहाँ पर एक जोन की कट ऑफ दिखा रहा हूँ सभी कैटेगरीज के लिए, आप यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना कट, कितना आपको कम से कम मार्क्स लाने होंगे। और जो लोग सोच रहे हैं कि पैंसठ सत्तर में काम चल जाएगा, तो ये तो आप समझ लो कि किस कैटेगरी में इतने पे काम चलेगा, बाकी अनरिजर्व ओबीसी, ठीक है, इन कैटेगरीज में इस पे काम नहीं चलने वाला। तो ये रेलवे की तरफ से वेस्टर्न रेलवे जोन के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एट्थ यहाँ पे आप देख रहे हो स्टेज के लिए यहाँ पे फिर से बुलाया गया है। यानी जब सीटें खाली रह जाती हैं तो उसके बाद जितनी सीटें बचती हैं उतनी सीटों के करस्पॉन्डिंग फिर से बुलाए जाते हैं कैंडिडेट्स, फिर से उनका डीबी होता है, मेडिकल एग्जामिनेशन होता है, फिर जो सीटें खाली होंगी उसके बाद फिर से बुलाया जाता है। ठीक है, तो मैं पहले आपको यहाँ पर फर्स्ट स्टेज की यहाँ पे कंपेयर करवा के कर लीजिए आप कि अनरिजर्व में कितनी गई थी मेरिट, 76.92, आप इसको 77 मान के चलो। अब आप समझ लो कि कितना मतलब कितना कंपटीशन ज़्यादा रहने वाला है। 75 प्लस एटलीस्ट कितना भी पेपर आपका टफ होगा, कई शिफ्ट में होंगे, नॉर्मलाइजेशन होगा, आपका शिफ्ट अगर हार्ड भी रहा, डिफिकल्ट भी रहा, तो भी आपको कम से कम 75 प्लस मान के चलना है। ओबीसी में आप देख लो 73 प्लस है। एससी में देखो यहाँ पे है थोड़ी सी सिचुएशन ठीक ठाक, 66 प्लस में काम हो जा रहा है। एसटी में 64 प्लस पे काम हो जा रहा है। ठीक है, तो 65 या उसके ऊपर ये आपका एससी और एसटी में ही देखने को मिल सकता है। और मेरे हिसाब से इस बार एससी की जो कट ऑफ होगी वो 70 के अराउंड जाना चाहिए। अब आप कहेंगे कि इतना ज़्यादा आपने जंप कैसे करवा दिया, तो आप मान के चलो ना, मान लो 69 गया, 68 गया तो अच्छी बात है, लेकिन आप 70 प्लस का टारगेट बना के चलो। ठीक है, और अनरिजर्व कैटेगरी वाले कम से कम आप भैया 75 से नीचे सोचना भी मत, 76, 77 लेके आ जाओ आप, 78 लेके आ जाओ आप। ओके, पेपर लेवल पे थोड़ा डिपेंड करेगा। इसी तरह से ओबीसी वाले हैं तो आप लोग भी 74, 75 तक लेके आने की सोचो, तब तो आप समझो कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा या होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। फिर देखो अदर कैटेगरीज में आप देखोगे यहाँ पे एक्स सर्विस मैन के लिए यहाँ पे कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा कम रहती है, काफ़ी ज़्यादा कम है। आप देख लो यहाँ पे जो अदर कैटेगरीज है।
ओके, फिर देखो सेकेंड स्टेज में बहुत ज़्यादा कट ऑफ डाउन नहीं होता है, कुछ पॉइंट्स में कट ऑफ डाउन होते हैं। 76.92 से 76.31 आ गया। यहाँ पे देखो 73.16 से 73.09, यहाँ पे 66.00 से यहाँ पे 65.63, यहाँ पे 64.88 से 64.82, मतलब 0.02 के अराउंड बहुत कम डाउन हुआ है मेरिट। तो इसलिए आप ये मत सोचो कि सेकंड या थर्ड या फोर्थ स्टेज में बहुत ज़्यादा मेरिट डाउन रहने वाली है, ठीक है। अब फर्स्ट स्टेज से एट्थ स्टेज में आ जाएंगे अगर आप, तो यहाँ पे देखो नियर अबाउट साढ़े चार, ठीक है, फोर एंड हाफ नहीं थ्री एंड हाफ का आप डिफरेंस यहाँ पे ले लो, थ्री एंड हाफ इतना ही मेरिट डाउन हुआ है, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ अगर आप इसको भी कंपेयर करते हो, इसे हम इतना हम यहाँ तक आगे तक नहीं जाएंगे, हम ये कोशिश करेंगे हमारा फर्स्ट स्टेज में हो जाए, लेकिन मान लो आप सेकेंड या थर्ड स्टेज तक भी आप सोच के जाते हो कि चलो कहीं ना कहीं तो हो जाना चाहिए, एटलीस्ट कम से कम कितना मिनिमम मार्क्स हमारा होना चाहिए, तो कम से कम 75 प्लस, चाहे आप अनरिजर्व में हो या फिर आप ओबीसी में हो, एससी में हो तो एससी में आप देखो मैंने बोल तो दिया यहाँ पे 70 तक, लेकिन कम से कम आप 65 प्लस आप लेके आ जाओ, 66, 67, 68 जितना आप लेके आ सकते हो। एसटी वाले हैं तो आप 65 तक आपको लेके आना चाहिए, तो ठीक रहेगा मेरे हिसाब से। इस बार देखो एससी की कट ऑफ थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी, पिछली बार से इससे ज़्यादा जंप होगा एससी की कट ऑफ में। अनरिजर्व ओबीसी में ज़्यादा जंप नहीं लगे लग रहा है देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 100%। तो इसलिए आप प्रिपरेशन भी अपने उसी लेवल से करना। अदर जो कैटेगरीज है उसमें भी थोड़े बहुत कट ऑफ में जंप देखने को मिल सकते हैं। और जो लोग ये कह रहे हैं कि हाँ इस बार कट ऑफ कम जाएगी, कोई रीज़न नहीं है कट ऑफ कम जाने के। चलो मान लिया हमने अभी जो एनटीपीसी एग्ज़ाम हुआ था उसमें चलो बहुत कम कैंडिडेट्स ने एग्ज़ाम दिया, ओके, यहाँ पर भी हो सकता है कि sixty, sixty five percent, seventy percent या मे बी 75% तक लोग एग्ज़ाम दें, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। जितने भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स होते हैं वो एग्ज़ाम देते ही देते हैं। जो लोग नहीं देते हैं या तो वो इंटरेस्टेड नहीं होते हैं या तो उन्होंने ऐसे ही फॉर्म डाल दिया होता है, तो उनकी वजह से कट ऑफ पे बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता। तो इसलिए आप ये मत मान के चलो कि नहीं कम कैंडिडेट्स एग्ज़ाम देंगे तो वहाँ पे, ठीक है। तो आप देखो बहुत ज़्यादा यहाँ पे फॉर्म भरे गए तो, तो ऐसे में इतना ज़्यादा या कोई फ़र्क, बहुत आप माइन्यूट मान के चलो कि बहुत थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। तो फिलहाल में कट ऑफ जो भी रहेगा बट आप इसी के अराउंड मान के चलो, आप इसी के अराउंड कम से कम आपके मार्क्स या इसके ऊपर आप लेके आओ, इसके एबव लेके आओ, तो आप अपने आप को श्योर मान सकते हो कि आपका सिलेक्शन हो सकता है। एंड I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा चीज़ें किस तरह से आपको अपनी स्ट्रेटजी रखनी है। अगर आपकी डिमांड होगी तो आपके लिए रेगुलर प्रैक्टिस सेट्स अवेलेबल करवा दिए जाएंगे।
रेगुलर में मीन्स आपको डेली मिलेंगे। ओके, ट्वेंटी थर्टी क्वेश्चंस, कम से कम टेन टेन क्वेश्चंस या फिफ्टीन क्वेश्चंस सभी सेक्शन से मिला करके जितना हो पाएगा थर्टी फोर्टी क्वेश्चंस तक आपको डेली मैं अवेलेबल करवा दूंगा। प्रैक्टिस केवल आपको करना है वहाँ पे, जितना आप अच्छे से कर सको। तो अगर आपकी डिमांड होगी तो मैं आपको प्रैक्टिस सेट्स डेली आपको रेगुलर अवेलेबल करवा दूंगा। Okay, thank you so much, thanks for watching.